नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी। हाल ही में unified pension scheme, new pension scheme, old pension scheme, ये सारी चीज़ें आप ज़रूर सुन रहे होंगे, पर हर पेंशन स्कीम का किस प्रकार से अधिकारियों को क्या लाभ मिल रहा है, साथ ही साथ ये जद्दोजहद क्यों लगी है, new pension scheme, old pension scheme, unified pension scheme, क्या है ये सब, इसको हम आज डिकोड करेंगे हमारे इस एनालिटिकल सेक्शन में। तो एक एक करके देखते हैं। एकीकृत पेंशन योजना में सरकार पर अतिरिक्त बोझ है, लेकिन सुधारों पर कोई रोक नहीं। देखते हैं क्या है इस बारे में। यहाँ पे ये जो टिप्पणियां आई हैं प्राइम मिनिस्टर लेवल से आई हैं, तो आप समझ सकते हैं ये आपके UPSC के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है। और अगर आप भारत के आम नागरिक हैं और समझना चाहते हैं तो वो भी आप समझ सकते हैं इस पर्टिकुलर सेक्शन से। केंद्र सरकार new pension scheme की जगह अब केंद्रीय कर्मचारियों के लिए unified pension scheme लेकर आई है। यानी कि पहले new pension scheme काम कर रही थी, अब हमारे पास unified pension scheme यानी कि यूपीएस आ गया है। अब एक निश्चित सुनिश्चित पेंशन, पारिवारिक पेंशन और पूर्ण पेंशन के लिए अनिवार्य सेवा अवधि से कम सेवा अवधि वाले लोगों के लिए न्यूनतम पेंशन इसकी मुख्य विशेषताएं हैं। यानी कि एक लेवल ऑफ पेंशन आपको जरूर मिलेगी। यूपीएस सरकारी कर्मचारियों के बीच एक बढ़ती नाराजगी का राजनीतिक जवाब है। असल में जो एक मुखर राजनीतिक वर्ग बन चुके हैं। देखो, सरकारी काम बहुत ज़्यादा सरदर्द वाला होता है। सरकारी नौकरी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको भी पता होगा, और जिनके घर में सरकारी लोग भी हैं वो भी जानते हैं कि किस लेवल की मेहनत होती है। और कहीं ना कहीं एक यही एक बहुत बड़ा अट्रैक्शन होता है किसी भी जॉब में, सरकारी जॉब की अगर बात करूँ कि भाई अगर रिटायर हो गए उसके बाद कम से कम हमें पेंशन तो मिलेगी, भले ही कल हमारे बेटे बेटी हमारा देख रेख ना करें, हमारे पास इतना पैसा है हम अपने लिए कोई एक असिस्टेंट ज़रूर लगा सकते हैं। तो ये एक चीज़ होती है सबके दिमाग में, स्पेशली आज के एज में, ठीक है। तो सुनिश्चित पेंशन से तेईस लाख के अधिक, तेईस लाख से अधिक केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों को लाभ यहाँ मिलेगा। राज्यों में भी, राज्यों के भी यूपीएस के तहत शामिल होने की उम्मीद है, राज्य भी इसमें आएंगे। हालांकि राज्य सरकार के वित्त पर अतिरिक्त दबाव के लिए सावधानी बरतें, मतलब अतिरिक्त दबाव ना आ जाए, क्योंकि ये जो पेंशन देना होता है ये तो साइक्लिक इन नेचर है, इसके रिटर्न में आपको कुछ नहीं मिल रहा है, तो ये इन्वेस्टमेंट नहीं माना जाता, ये एक्सपेंस माना जाता है। राज्य किस प्रकार से अपना टैक्सेशन सिस्टम और अन्य अनेक अदर अनेक बहुत सारी प्रणालियाँ कैसे स्ट्रॉन्ग करें कि यहाँ पे इनको पेंशन के लिए एक एक प्रॉपर कैपिटल रहे साथ में, but at the same time ये बर्डन ना बन जाए। इस योजना के new pension scheme एवं old pension scheme से किस तरह अलग होने के सवाल पर टीवी सोमनाथन ने जवाब दिया था कि यूपीएस पूरी तरह से कॉन्ट्रीब्यूटरी फंडेड स्कीम है, मतलब इसमें भी कर्मचारियों को NPS की तरह बेसिक सैलरी प्लस डीए का 10% कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। मतलब आपको अपनी सुरक्षा के लिए, सुरक्षा यानी वित्तीय सुरक्षा के लिए, ताकि आप जब रिटायर हो जाए उसकी वित्तीय सुरक्षा के बाद के लिए आपको NPS में जैसे कंट्रीब्यूशन करना था वैसे यहाँ पे भी कंट्रीब्यूशन करना होगा। जबकि old pension scheme unfunded contributionary scheme थी, यहाँ पे कर्मचारियों को किसी भी तरह का कंट्रीब्यूशन नहीं करना होता था। आजकल new pension scheme जब एरिया में थी, मतलब यूपीएस में भी आपको कंट्रीब्यूशन अपने लेवल से करना होगा। new pension scheme में भी आपके जो आय थी उसका कुछ हिस्सा आप खुद कंट्रीब्यूट करते थे वॉलंटरीली। यहाँ पे गवर्नमेंट पहले से ही काट लेती थी कि हम इसको बाद में पेंशन के लिए फंड करेंगे, लेकिन NPS की तरह हमने इसे बाजार के भरोसे ना छोड़कर एक फिक्स पेंशन की एश्योरिटी दे दी है। यूपीएस में OPS और NPS दोनों के ही लाभ शामिल हैं, यानी कि unified pension scheme में old pension scheme तो रहेगी ही, साथ ही साथ new pension scheme के जो लाभ हैं वो भी रहेंगे। NPS में कर्मचारी को अपने बेसिक सैलरी डीए का 10% हिस्सा कंट्रीब्यूट करना होता है और सरकार 14% देती है। सरकार अब इसे बढ़ाकर 18.5% कंट्रीब्यूट करेगी। कर्मचारी के 10% हिस्से में कोई बदलाव नहीं आएगा। सोमनाथन ने यह भी बताया कि NPS के तहत 2004 से अब तक रिटायर हो चुके और अब से मार्च 2025 तक रिटायर होने वाले कर्मचारियों को भी इसका लाभ मिलेगा। ये बहुत ज़रूरी था जानना, क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ से भी उठते हैं। जो पैसा उन्हें पहले मिल चुका है या वे फंड से निकाल चुके हैं, उससे एडजस्ट करने के बाद भुगतान किया जाएगा। सरकार की तरफ से कंट्रीब्यूशन 14% से 18.5% बढ़ाए जाने पर पहला साल पहले पर पहले साल 6,250 करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्च आएगा। ये खर्च साल दर साल बढ़ता भी रहेगा। सरकार ने 2004 में NPS की शुरुआत के बाद सेवानिवृत्त कर्मचारियों के भुगतान पर 800 करोड़ रुपए के अतिरिक्त खर्च होने का अनुमान भी लगाया था। Unified pension scheme की बात करें, इसके बारे में जानते हैं। देखो, दिसंबर 2003 तक सरकारी कर्मचारियों के लिए old pension scheme यानी OPS लागू थी। जनवरी 2004 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार इसे हटाकर new pension scheme यानी NPS लाई। NPS पर कई तरह के सवाल उठाए गए, इसके खिलाफ प्रदर्शन भी हुए। मोदी सरकार ने अप्रैल 2023 में टीवी सोमनाथन की अगुवाई में एक कमेटी बनाई। अगर पूछा जाए कि टीवी सोमनाथन के अंतर्गत कौन सी कमेटी बनी है तो इसको याद रखिएगा। इस कमेटी ने हर राज्य के वित्तीय सचिव, नेताओं, सैकड़ों कर्मचारी यूनियन के साथ विस्तृत तौर से चर्चा की। उसके बाद कमेटी ने कैबिनेट को new pension scheme में बदलाव के लिए कुछ सिफारिशें भी दी हैं। चौबीस अगस्त दो चौबीस अगस्त 2024 को मोदी सरकार ने यूपीएस को मंजूरी दी है।
इसके, इसे अलग वित्त वर्ष यानी 1 अप्रैल 2025 से लागू किया जाएगा। यूपीएस में क्या-क्या शामिल है ये भी जानना जरूरी है। देखो, आखिरी साल की औसत सैलरी की 50% एश्योर्ड पेंशन मिलेगी। सबसे पहली बात तो ये है, यानी कर्मचारियों को उनके रिटायरमेंट से पहले के आखिरी 12 महीने की बेसिक पे के औसत का 50% बतौर पेंशन दिया जाएगा। यानी अगर किसी कर्मचारी को उसकी नौकरी के आखिरी साल में पचास हजार रुपये बेसिक पे मिलती थी तो उसे रिटायरमेंट के बाद हर महीने पच्चीस हजार रुपये पेंशन में आएगी। 25 साल से कम नौकरी पर उसी अनुपात में पेंशन मिलेगी। औसत बेसिक पे की 50% पेंशन उन्हें मिलेगी जिन्हें नौकरी करते हुए 25 या उससे ज़्यादा वर्ष हो गए हैं। 25 साल से कम और 10 साल से ज़्यादा सर्विसेज होने पर उसी अनुपात में कम पेंशन मिलेगी। न्यूनतम 10 वर्ष की सेवा के बाद सेवानिवृत्ति के मामले में यूपीएस दस हजार रुपये प्रति माह की सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन भी प्रदान करेगा। यानी कि आपके पास थोड़ा सोशल सिक्योरिटी नेट होगा यहाँ पे न्यूनतम 10 वर्ष की सेवा के बाद अगर सेवानिवृत्ति हो गई है उसके मामले में। इसके अलावा फैमिली को पेंशन की 60% तय रकम और डियरनेस रिलीफ भी मिलेगा। अगर किसी कर्मचारी की मौत हो जाती है या तो उसके परिवार को पेंशन, अगर कर्मचारी उस समय रिटायर हो गया हो, होता तो उसे जो पेंशन मिलती उसका 60% मिलेगा। साथ ही परिवार को मिनिमम डियरनेस रिलीफ का पैसा भी मिलेगा या डियरनेस रिलीफ AICPIW यानी कि All India Consumer Price Index for Industrial Workers के अनुसार ही मिलेगी। सारी चीज़ एक सुनिश्चित तौर से दी जा रही है। इसके अलावा पेंशन के अलावा लमसम अमाउंट सरकार हर कर्मचारी को उसके हर छः महीने की नौकरी पूरी करने पर इन महीनों की उसकी सैलरी और डियरनेस अलाउंस का 10% पैसा रिटायरमेंट के बाद लमसम अमाउंट यानी कि एकत्रित करके बतौर देगा। इसे ऐसे समझिए कि अगर किसी कर्मचारी ने 10 साल 3 महीने नौकरी की है तो उसे 10 साल की सैलरी और डियरनेस अलाउंस के 10% बतौर लमसम अमाउंट दिया जाएगा। NPS क्या था, यानी कि new pension scheme अब यूपीएस से रिप्लेस हो गई है, तो क्वेश्चन बन सकते हैं कि भाई new pension scheme क्या थी, तो यहाँ पे इसे क्यों शुरू किया गया था ये भी जानना है। देखो, भारत की पेंशन नीतियों में सुधार के लिए केंद्र का एक प्रयास हुआ था, उसके तहत 1 जनवरी 2004 में NPS ने OPS की जगह ले ली, सब्सटीट्यूट कर दिया। और इसके बाद इस तिथि के बाद आ, सरकारी सेवा में शामिल होने वाले जो भी लोग थे, उन यानी कि जो भी 1 जनवरी 2004 के बाद सेवा में आ रहे थे, उनके लिए new pension scheme आ रही थी। old pension scheme के तहत केंद्र और राज्य दोनों में सरकारी कर्मचारियों के लिए पेंशन अंतिम आहरित मूल वेतन के 50% पे तय की गई थी, जैसा कि अभी जो यूपीएस में डाला गया बिल्कुल वैसा ही। इसके अलावा महंगाई राहत भी थी, डियरनेस अलाउंस, जो मूल वेतन के प्रतिशत के रूप में गणना की जाती थी।
जीवन यापन की लागत में वृद्धि के लिए समायोजित करने के लिए। इसके अलावा NPS की शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने की थी, ये भी याद रखना है। OPS में एक मूलभूत समस्या थी, क्या था? या वित्त पोषण नहीं था, यानी पेंशन के लिए कोई खास कोष नहीं था जिससे हम बोल सके कि ठीक है टैक्सेशन यहाँ से आएगा, जो टैक्स आएगा वो हम क्या करेंगे, उससे हम पेंशन देंगे। ऐसा कोई वित्त पोषण नहीं था। जब वित्त पोषण में कमी होती है तो कितना आप पेंशन दे देंगे किसी को, तो ये भी तो देखना है। तो ये लॉस था। समय के साथ इसने सरकार की पेंशन देनदारी के वित्तीय रूप से अवस्था अस्वस्थ था, साथ ही साथ अस्थिर था और स्तरों तक बढ़ा दिया था। बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं के कारण औसत जीवन का लंबा होता गया। अब भाई <laughs> कोई अगर गवर्नमेंट जॉब में और सब में लंबे समय तक जी रहा है, उसको आपको पेंशन देते रहना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को लगा कि जब तक जीता जाएगा उसको पेंशन ही खिलाते रहेंगे, तो यहाँ पे OPS लंबे समय तक जारी नहीं रह सकता था। आंकड़ों से पता चलता है कि पिछले तीन दशकों में केंद्र एवं राज्य की पेंशन देनदारियों में बहुत वृद्धि हो गई है। 1990 से इक्यानवे में केंद्र का पेंशन बिल तीन हजार दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए था और सभी राज्यों का मिलाकर तीन हजार एक सौ इकतीस करोड़ हो गया है। इसके अलावा 2020-21 की बात करें तो लगभग अभी पेंशन बिल अट्ठावन गुना बढ़ा, एक लाख नब्बे हजार आठ सौ छियासी करोड़ रुपए हो गया और राज्यों के लिए यह एक सौ पच्चीस गुना बढ़ गया है, तीन लाख छियासी हजार एक करोड़ रुपए। इसीलिए NPS को लाया गया था। अब वित्त पोषण कैसे हो रहा था NPS से, कि आपका कंट्रीब्यूशन भी उसमें जा रहा था। यहाँ पे सरकार घबराई नहीं इसी बात से कि भाई इतना सारा पैसा देना पड़ेगा। इसके अलावा NPS के विरोध का भी आधार आया। NPS दो बुनियादी तरीकों से OPS से अलग था। सबसे पहले इसने सुनिश्चित पेंशन की व्यवस्था को खत्म कर दिया कि भाई एक सुनिश्चित पेंशन मिलेगी, इसकी व्यवस्था को खत्म किया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें, <clears throat> माफ कीजिएगा, इसके अलावा अगर हम बात करें दूसरा, इसे कर्मचारी खुद ही वित्त पोषण करेगा, ये भी बताया गया है। हाँ तो ऊपर आ जाइए। तो साथ ही सरकार भी उतना ही योगदान देगी, ये भी कहा गया है। परिभाषित योगदान में कर्मचारी द्वारा मूल वेतन और महंगाई भत्ते का दस प्रतिशत और सरकार का चौदह प्रतिशत योगदान भी शामिल था। NPS के तहत व्यक्ति कम जोखिम, NPS के तहत व्यक्ति कम जोखिम से लेकर उच्च जोखिम तक की कई योजनाओं में, में से भी चुन सकते हैं और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और वित्तीय संस्थानों के साथ-साथ निजी कंपनियों द्वारा प्रवर्तित पेंशन फंड मैनेजर भी चुन सकते हैं। तो अभी आप जितने भी इम्पोर्टेंट आउटलुक्स देखेंगे वो इधर से ही आ रहे हैं, new pension scheme से ही आ रहे हैं। और ये new pension scheme old pension scheme को मिला के बेहतर स्कीम बना दी है, unified pension scheme. NPS के तहत योजनाएं नौ पेंशन फंड मैनेजरों द्वारा पेश की जाती है। S S B I, L I C, U T I, H D F C, I C I C I, Kotak Mahindra, Aditya Birla, Tata एवं मैक्स। तो इसको याद रखिएगा। इसके अलावा योजनाओं का जोखिम प्रोफाइल कम से लेकर बहुत अधिक तक भिन्न भी होता है। सरकारी कर्मचारियों के लिए NPS ने न केवल कम सुनिश्चित रिटर्न दिया, बल्कि इसने कर्मचारी योगदान को भी प्रभावित किया, जो कि OPS के मामले में नहीं था। यही बात NPS के विरोध का कारण बनी। OPS की वापसी की लगातार उठती मांगों के मद्देनजर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2023 में तत्कालीन वित्त सचिव टीवी सोमनाथन की अध्यक्षता में एक समिति गठित की थी और इस समिति के ये जो भी परिणाम आया अब यूपीएस में है। अब यूपीएस में किस प्रकार से लाभ हो सकता है और कौन यूपीएस का Unified Pension Scheme का लाभ उठा सकता है, इससे जो क्वेश्चन बनता है। सोमनाथन ने कहा कि यूपीएस उन सभी लोगों पर लागू होगा जो 2004 के बाद NPS के तहत सेवानिवृत्त हुए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके मामले में NPS सेवानिवृत्त उन्हें NPS से तहत के तहत पहले से प्राप्त राशि के साथ समायोजित बकाया राशि भी मिलेगी। और ये भी कहा है कि निन्यानवे प्रतिशत से अधिक मामलों में यूपीएस में जाना बेहतर होगा। मतलब यहाँ पे भी ऑप्शन दिया गया है, या तो NPS आप चूज कर सकते हैं या पे या फिर आप यूपीएस चॉइस कर सकते हैं। लगभग कोई भी NPS में नहीं रहना चाहेगा, मतलब सरकार अभी भी आपको एक बेटर अपॉर्चुनिटी दे रही है। मतलब अगर आप NPS new pension scheme के तहत आना चाहते हैं तो भी सरकार उसमें मंजूरी दे रही है, या फिर आप यूपीएस आए। OPS तो अब नहीं है, OPS तो हट ही गया था, पर OPS की सारी अच्छी चीजें किसमें आ गई हैं, यूपीएस में आ गई हैं सरकार के अकॉर्डिंग। तो अभी NPS और यूपीएस में अगर आपको दोनों में चुनना है तो बेहतर आपको क्या मिल रहा है, यूपीएस मिल रहा है। इसके अलावा या कहें तो कर्मचारी अभी भी NPS के तहत बने रहने का विकल्प चुन सकते हैं। यहाँ दिया गया, मतलब एकदम NPS को हटा नहीं दिया गया है, क्योंकि वित्त पोषण तो करना ही होगा, वित्त पोषण अभी भी होगा, कंट्रीब्यूशन अभी भी होगा, यह आपको ध्यान रखना है। लेकिन यह उनके लिए फायदेमंद होने की संभावना नहीं है। हालांकि कोई भी कर्मचारी केवल एक बार ही विकल्प चुन सकता है, ये भी बताया गया है कि ये नहीं कि आज मन किया यूपीएस में आ जाते, कल मन किया NPS में आ जाएंगे, ऐसा नहीं है। एक बार विकल्प चुनने के बाद विकल्प को बदला नहीं जा सकता है। सोमनाथन ने यह भी कहा है कि फिलहाल यह नई योजना केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए है, लेकिन राज्य भी इसको अपना सकते हैं। तो अगर 25 साल की सेवा और पचास हजार रुपये का वेतन है तो मूल गणना इस पे क्या होगी? OPS में पेंशन मूल वेतन का 50%, यानी कि अगर कोई पचास हजार कमा रहा है और वो 25 साल तक काम कर चुका है तो उसको पच्चीस हजार रुपये प्लस डीए ये पेंशन मिलेगी। फैमिली पेंशन जो बेसिक सैलरी का 30% यानी पंद्रह हजार रुपये और डीएनएस अलाउंस। न्यूनतम पेंशन इसमें नौ हजार रुपये और डीएनएस अलाउंस है। यूपीएस की बात करें तो यहाँ पे पेंशन बेसिक सैलरी का 50% यानी पच्चीस हजार रुपये प्लस डीएनएस अलाउंस। फिर उसके बाद फैमिली पेंशन ये 60% पंद्रह हजार प्लस डीएनएस अलाउंस और उसके बाद न्यूनतम पेंशन दस हजार रुपये प्लस डीएनएस अलाउंस। यूपीएस में जो ग्रेचुइटी का नुकसान है वो देख लेते हैं। देखो 25 साल की नौकरी और पचास हजार रुपये की बेसिक सैलरी पर पुरानी पेंशन स्कीम में ग्रेचुइटी पर बारह लाख सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये बनेंगे, जबकि यूपीएस के तहत ये 9 लाख ही बन रहे हैं। पेंशन योजना का अगर बात करें, खाका तैयार करने वाली कमेटी है, इसके चेयरमैन केंद्रीय सचिवालय में ओएसडी टीवी सोमनाथ का कहना है कि NPS की तुलना में यूपीएस अगर हम बात करें, अभी पहले बोला गया था NPS और यूपीएस में आप जो मन चाहे चूज कर सकते हो, तो यहाँ पे NPS की तुलना में अगर उन्होंने बोला है तो बोला कि यूपीएस बेटर है, इसमें निश्चित पेंशन का एक विकल्प है इस वजह से, ठीक है। तो अंतर अब देख लेते हैं। पुरानी पेंशन स्कीम के बारे में बात करें तो इस स्कीम में रिटायरमेंट के समय कर्मचारी के वेतन की आधी राशि पेंशन के रूप में दी जाती थी। पुरानी पेंशन स्कीम में पेंशन के लिए कर्मचारी के वेतन को से कोई पैसा नहीं काटा जाता था और पुरानी पेंशन स्कीम में भुगतान सरकार के राजकोष से होती थी, तो यहाँ पे सरकार के ऊपर बर्डन ज्यादा पड़ रहा था। उसके बाद नई पेंशन स्कीम की बात करें तो यहाँ पे कर्मचारी की बेसिक सैलरी डीएनएस अलाउंस का 10% हिस्सा कटता था, ये 1 जनवरी 2004 के बाद जो भी सेवा में आए थे उनके लिए। उसके बाद NPS शेयर बाजार पर आधारित भी है, इसलिए यह सुरक्षित नहीं था। शेयर बाजार अगर ऊपर जाता तो आपको पेंशन अच्छी मिलती, नीचे जाता तो पेंशन पे असर होता। इसमें 6 महीने बाद मिलने वाली महंगाई भत्ते का प्रावधान भी नहीं था, इस वजह से अब NPS की जगह यूपीएस आ गया है। अब यूपीएस इस स्कीम में 20 लाख रुपए तक की ग्रेचुइटी की रकम मिलती थी, किसमें? पुरानी पेंशन स्कीम में। नई में यहाँ रिटायरमेंट के बाद निश्चित पेंशन की गारंटी नहीं होती थी। फिर उसके बाद OPS में रिटायर्ड कर्मचारी की मृत्यु होने पर उसके परिजनों को पेंशन की राशि भी मिलती थी, पर NPS शेयर बाजार पर आधारित था, इसलिए यहाँ टैक्स का भी प्रावधान था। पुरानी स्कीम में जनरल प्रोविडेंट फंड का प्रावधान था, पर यहाँ पे रिटायरमेंट पर पेंशन पाने के लिए NPS फंड का 40% निवेश रखना जरूरी था। मेंस का एक क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन इससे संबंधित आ सकता है। तो unified pension scheme क्या है या new pension scheme से कैसे भिन्न है, इस पर संक्षिप्त टिप्पणी आपको करनी है। इसके अलावा हमारे पास एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन भी है। Unified pension scheme के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कर्मचारियों को उनके रिटायरमेंट से पहले के आखिरी 12 महीने की बेसिक पे के औसत का 50% बतौर पेंशन दिया जाएगा। औसत बेसिक पे की 50% पेंशन उन्हें मिलेगी जिन्होंने, जिन्हें नौकरी करते हुए 25 या उससे अधिक साल हो चुके हैं। तो आपको बताना होगा इनमें से कौन सा कथन सत्य है। सो आई होप आपको आज की क्लास समझ में आई हो, अच्छी भी लगी हो। Thank you so much everyone, stay updated.